जैसा कि हम सब जानते हैं कि वॉल्स पर पेंट लगाने के लिए हमें लेवल सर्फिस की जरुरत होती है इवन प्लास्टर की हुई वॉल पर भी अंडिलेशन, डैंट्स और हेरलाइन क्रैक्स होते है इन सारे imperfections को दूर करने के लिए और वॉल्स को clean smooth finish देने के लिए पुट्टी का यूज किया जाता है आज आप मार्केट में मिलने वाली दो popular पुट्टी, white cement पुट्टी और acrylic पुट्टी के differences के बारे में जानेंगे जिसे आप अपने घर की वॉल्स के लिए सही पुट्टी चूज कर पाएंगे शुरू करते हैं इनके concept से white cement पुट्टी, white cement polymers और mineral से मिलकर बनती है जबकि acrylic पुट्टी को बनाने के लिए white pigments, extenders, acrylic emulsion और additives का यूज होता है white cement पुट्टी powder form में आती है और application के time पर पाने मिला कर इसका paste बनाया जाता है फिर उसे वॉल्स पर apply किया जाता है जबकि acrylic पुट्टी ready to use smooth paste form में आती है जिसे कुछ add या mix किये बिना ही वॉल्स पर लगाया जा सकता है white cement पुट्टी का use हम interior और exterior walls और ceiling के लिए कर सकते है जबकि acrylic पुट्टी का use हम interior walls, wooden surfaces और ceiling के लिए कर सकते है पर इसे exterior में use नहीं किया जा सकता white cement पुट्टी का use cracks को fill करने के लिए और walls को clean mat finish देने के लिए होता है जबकि acrylic पुट्टी का use specially dents और hair cracks को fill करने के लिए uneven wall surfaces को level करने के लिए और walls को painting से पहले smooth finish देने के लिए होता है white cement पुट्टी cement based होने के कारण इसमें superior binding properties होती है इसलिए इसकी strength भी जादा होती है जबकि acrylic पुट्टी की binding property और strength cement based पुट्टी से कम होती है cement based पुट्टी का water resistance power high होता है इसलिए आप इसका use नमी और sealant वाली दिवारों पर भी कर सकते है इसके opposite acrylic पुट्टी का water resistance power कम होता है इसलिए आप इसे जादा moisture वाल्स और exteriors में use नहीं कर सकते white cement पुट्टी को आप plaster की गई wall पर use कर सकते है और acrylic पुट्टी को आप P.O.P. पनिंग की गई walls पर use कर सकते है पर यदि आपका budget कम है तो आप plaster की हुई walls पर white cement पुट्टी के दो coats फिर sanding फिर primer और फिर last में कोई भी medium range का paint करवा सकते है जैसे apcolite emulsion या tractor emulsion और अगर आप smooth और even wall finish जाते है तो उसके लिए आपको plastered wall पर पहले P.O.P. पनिंग करवानी होंगी फिर sanding फिर water based primer फिर acrylic wall पुट्टी फिर primer और फिर last में कोई भी luxury paint जैसे emulsion paint या luster paint दोस्तो यदि आप luxury paint करवाने वाले है तो white cement पुट्टी का यूज ना करे क्योंकि इससे desired finish नहीं मिल पाएगी sanding के बाद wall smooth तो हो जाएगी पर wall में undulation रहेगा ही क्योंकि undulation free walls के लिए P.O.P. पनिंग और acrylic पुट्टी must है अब हम बात करते हैं इनके price की वैसे तो market में आपको ये products काफी सारे popular brands में मिल जाएंगे पर यहाँ पे हम comparison के लिए Asian paint ब्रैंड को consider कर रहे है white cement पुट्टी का 40 kg का bag आपको around 700 to 800 रुपीज की price range में मिलेगा वही Asian paints acrylic wall पुट्टी की 20 kg की bucket आपको around 950 से 1000 रुपीज की price range में मिलेगी आप देख सकते हैं कि acrylic पुट्टी white cement पुट्टी से almost दो गुना महंगी है अब आपका question होगा कि ma'am दोनों में से सबसे best पुट्टी कौन सी है तो white cement पुट्टी को आप exterior walls में और ceiling में gypsum plaster की जगह यूज कर सकते है और आपका budget कम है तो आप white cement पुट्टी से आपकी walls को middle class finish दे सकते है पर यदि आप undulation free smooth even walls चाहते हैं तो आप acrylic पुट्टी के option को ही choose करें आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं हमारी next interesting video के साथ